हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel MR study में। ठीक है, आज के वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे वो इतिहास के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे। ठीक है, तो क्या बात करने वाले हैं, तो आज के वीडियो में जो हमारा सवाल है वो है तैमूर का भारत पर आक्रमण और उसके प्रभाव। ये तैमूर जो नाम आप सुन रहे हैं, भारत का तबाही का एक सबसे बड़े कारणों में से एक रहा था। ठीक है, जब भारत आया तो पूरी तरह से भारत को तबाह करके अपना देश गया था। ठीक है, तो चलिए पूरा वीडियो को हम लोग अच्छे से समझेंगे कि आखिर भा-, तैमूर भारत क्यों आया था और उसने भारत को किस तरह से तबाही मचाया, क्या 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 किया, वो सारे चीज़ इसमें देखेंगे। तो उसके पहले हम उसका जीवनी के बारे में समझ लेते हैं कि उसका जन्म फिर हुआ कहाँ था। तो ते-, तैमूर का परिचय, तैमूर का जो जन्म हुआ था वो 1336 ईस्वी में ट्रांस ऑक्सियाना प्रदेश के कैस नामक स्थान पर हुआ था। ठीक है, 1336 में ईस्वी में उसका जन्म हुआ था। ठीक है, और उसके पिता का नाम क्या था, तो उसका पिता का नाम था अमीर तुर्गे था, जो वालरस शाखा को प्रमुख था। ठीक है, तेरह सौ, तेरह सौ छत्तीस में उसका जन्म हुआ। उसके बाद तेरह सौ उनसत्तर ईस्वी में तैमूर ने समरकंद के सिंहासन पर अधिकार कर लिया, यानी समर-, समरकंद के शासक को हराकर वहाँ पे वहाँ का शासक बन गया, वहाँ का राजा बन गया। सिंहासन पर अधिकार करने के उपरांत वो बड़े-बड़े सपने देखने लगा, वो दुनिया के हर जगह को जीतने के सपने देखने लगा। और इसी क्रम में उसने ईरान, अफगानिस्तान, इराक, ख्वारिज्म आदि देशों को भी जीत लिया, यानी कि इतने बड़े-बड़े देश को भी जीत लिया। समझ सकते हैं वो कितना खूंखार शासक था, उसके सैनिकों में क्या पावर थी कि उसने इतने बड़े-बड़े शासकों को उसने हराया। और उसका सपना था पूरा दुनिया को जीतना, और इसी क्रम में उसका सपना भारत को भी जीतना था। और इसी क्रम में उसने ये सोचा कि भारत का प्लान बनाया कि भारत को कैसे जीताया जाए, जीता जाए। तो भारत वो अब समरकंद से 90,000 सैनिकों के साथ भारत की यात्रा शुरू करता है। ठीक है, और इस जब ये अपने रास्ते, जब अपने रास्ते में आ रहा होता है तो कोई बड़े कठिन रास्तों में वह आता है। इस दौरान उसने बहुत सारे, कम से कम लाखों हिंदुओं का उसने बंदी बना लिया था। लाखों हिंदुओं को बंदी बनाकर अपने साथ वो लेकर भारत आ रहा था। लेकिन तैमूर को कई बार डर था कि अपने जो हिंदू हिंदुओं को मैंने बंदी बनाया है वो कहीं मुझे, मुझे मेरे खिलाफ बगावत ना कर दिए। तो रास्ते में ही तैमूर ने अपने सैनिकों को आ, आदेश दिया कि जितना हम लोगों ने 1 लाख हिंदुओं को बंदी बनाया है सारे हिंदुओं का कत्ल कर दिया जाए। और इस तरह से रास्ते में 1 लाख हिंदुओं का उसके सैनिकों ने, तैमूर ने कत्ल कर दिया था। समझ सकते हैं कितना खूंखार शासक रहा था वो। ठीक है, पूरा समझते हैं कि तैमूर का भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था।
तो पहला उद्देश्य जो है, देखिए तैमूर का भारत पर आक्रमण का उद्देश्य, कुछ उद्देश्यों में पहला उद्देश्य हम लोग देखते हैं भारत में अराजकता। तो तैमूर को उस समय मालूम था कि भारत के शासक उतने शक्तिशाली नहीं हैं, ठीक है। वो समझ रहे थे कि भारत के जो शासक है वो बहुत कमज़ोर है और यहाँ के शासक को हराना बहुत आसान है। इसके अलावा और यहाँ पर धन दौलत बहुत ज़्यादा है और इसको लूटा जाए किसी भी तरह से। तो यही वजह रहा था कि उस भारत की तरफ रुख किया था। तो भारत में भारत में अराजकता था। फिरोज तुगलक के बाद भारत में अराजकता फैली हुई थी, उसमें वृद्धि होती गई थी। अराजकता का तरफ भारत में कोई संगठित राजा नहीं था जो पूरी तरह से लोगों को एकजुट करके रखा जाए। कोई शक्तिशाली भारत का राजा भारत में था ही नहीं, ठीक है, जो उसके अयोग्य अधिकारी अधिकारियों के वंश की बात नहीं थी। ऐसे समय में तैमूर ने समय का लाभ उठाने की बात सोची और भारत पर आक्रमण कर दिया। जब जैसे ही भारत को, जैसे तैमूर को पता चलता है कि भारत के जो शासक है वो शक्तिशाली नहीं है, बहुत कमज़ोर है, वो सही से अपने शासकों को कंट्रोल में नहीं कर पा रहे हैं, तो इसी स्थिति का तैमूर ने फ़ायदा उठाने के लिए सोची और उसने भारत पर आक्रमण कर दिया। तो ये रहा उसका पहला उद्देश्य और मेन मकसद था। दूसरा मकसद क्या था, तो उसको पता था कि भारत में धन दौलत बहुत ज़्यादा है, ठीक है, भारत में धन दौलत और इसका भारत का धन दौलत ही था तो मेन था जो तैमूर लंग को आकर्षित करता है भारत की ओर, ठीक है, संपदा की ओर आकर्षित हुआ था, ठीक है, तो यहाँ का जो संपदा था उसके तरफ तैमूर लंग आकर्षित होते, अतः धन लूटने की लालसा से प्रेरित होकर भी उसने भारत पर आक्रमण किया था। उसने ये सोच लिया था कि धन दौलत भारत में बहुत ज़्यादा मिलेंगे और इसका लूटना ही उसका मकसद में से एक था। उसके अलावा तीसरा जो मकसद था वो इस्लाम धर्म का प्रसार करना था, ठीक है। हिंद हिंदुओं की संख्या आबादी बहुत ज़्यादा थी भारत में, तो वो तैमूर लंग ये भी सोच रहे थे कि हम इस्लाम धर्म का फैलाव करेंगे हिंदुस्तान में, ठीक है। तैमूर ने स्वयं यह घोषित किया था कि भारत पर आक्रमण करने का उसका उद्देश्य इस्लाम धर्म का प्रचार करना है और इस तरह से भारत आकर उसने इस्लाम धर्म का प्रचार भी किया था। आगे देखते हैं कि तैमूर का भारत पर आक्रमण किस तरह से हुआ था। मैंने पहले ही बताया कि लगभग नब्बे हज़ार सैनिकों के साथ तैमूर लंग भारत आता है, ठीक है, भारत आता है। तैमूर का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। तैमूर ने बिरानवे हज़ार सैनिकों के साथ भारत पर आक्रमण किया। बिरानवे हज़ार लगभग मैंने पहले बताया नब्बे हज़ार, तो बिरानवे हज़ार सैनिकों के साथ भारत पर आक्रमण किया तैमूर लंग ने। उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? मोहम्मद तुगलक था, मोहम्मद तुगलक, ठीक है। उसने तैमूर का सामना किया, परंतु तैम मोहम्मद तुगलक उतना शक्तिशाली तो था नहीं और इस वजह से उसे हार का सामना करना पड़ता है। परंतु तैमूर से परास्त होकर गुजरात की ओर भाग गया था।
ठीक है, तैमूर का सामना वो कर नहीं पाया और अब सुल्तान जो तुगलक था वो भाग जाता है। फिर तैमूर ने तैमूर ने इस युद्ध में पूर्व एक लाख युद्ध बंदियों को कत्ल करवा दिया था। मैंने पहले बताया कि जो एक लाख बंदी बनाए थे हिंदुओं को, उसका खुलेआम कत्ल कर दिया था। तैमूर लगभग पंद्रह दिनों तक दिल्ली में रहा था और इस दौरान उसने खूब लूट मार करा था। भारत में खूब लूटा, भारत के लोगों की खूब हत्याएं करी थी। ठीक है, वो फिरोजाबाद, मेरठ, हरिद्वार होता हुआ कांगड़ा तथा जम्मू को लूटता हुआ समरकंद लौट गया। और इस तरह से पूरा भारत लूटने के बाद आ जाता है, अपना देश समरकंद चला जाता है। इस मध्य उसने हजारों व्यक्तियों को दास बना लिया, गुलाम बना लिया अपने, और गुलाम बना के बहुत सारे लोगों की उसने हत्याएं करवा दी थी। वो अनेक कलाकारों को भी पकड़कर अपने साथ समरकंद ले गया था। ठीक है, क्योंकि जो भारत के जो बहुत बड़े कुछ कुछ कलाकार भी रहते थे, बहुत अच्छे कलाकार थे, तो उन्हें पसंद आ गया था, तो वो अपने साथ अपना अपना समरकंद ले गया था। और जितना पंद्रह दिन जो तैमूर भारत में रहता है, खूब तबाही यहाँ पे मचाता है। उसने खिज्र खां को सुल मुल्तान, लाहौर और दीमापुर का शासक नियुक्त किया। ठीक है, और ये जो मुल्तान को जीता, जो पाकिस्तान में फ़िलहाल लाहौर में, लाहौर पाकिस्तान में, दीमा दीमापुर ये भी सारे पाकिस्तान में, ये सब ये सब जगह को हरा कर वो खुद बाहर समरकंद लौट जाता है और यहाँ पर अलग अलग शासक को नियुक्त कर देता है, यानी कि खिज्र खां को यहाँ पर शासक नियुक्त कर देता है। इसके अलावा समझते हैं कि तैमूर का आक्रमण का प्रभाव क्या पड़ा था। हमने बताया कि भारत का भारत पर तैमूर ने खूब तबाही मचाई, पूरी तरह से यहाँ का तबाह मचाकर यहाँ से शासकों को हरा दिया और पूरी तरह से भारत को धन दौलत लूटकर भारत को पूरी तरह से खोखला कर दिया था। ठीक है, तो पहला प्रभाव जो था तो तुगलक वंश का पतन, क्योंकि जब तैमूर जब भारत आया था तो यहाँ फिरोज तुगलक यहाँ पर शासन कर रहा था, फिरोज तुगलक को भी उसने हरा दिया था। तो तैमूर का भारत आक्रमण का सबसे घातक प्रभाव रहा था तुगलक वंश पर। उसने क्या कहा, उसको प्रतिष्ठा धूमिल हो गई और उसे हरा दिया था। चौदह सौ चौदह ईस्वी में मोहम्मद तुगलक की मृत्यु के पश्चात तुगलक वंश का ही खत्मा हो गया, यानी कि खत्म हो गया था। यानी कि पहला जो प्रभाव पड़ा था तुगलक वंश को हरा दिया उसने और तुगलक वंश पूरी तरह से खत्म हो गया, उसकी प्रतिष्ठा धूल में मिल जाती है। दूसरा प्रभाव पड़ता है दिल्ली सल्तनत का विघटन। ठीक है, दिल्ली सल्तनत, क्योंकि दिल्ली में शासन करता है तो यहाँ के शासक पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं। तैमूर का आक्रमण दिल्ली सल्तनत के लिए पक्षाघात का रोग सिद्ध हुआ, यानी कि बहुत तबाही यहाँ पर मचाई। दिल्ली सल्तनत को ऐसा धक्का लगा कि इसके बाद उसकी स्थिति में सुधार ना हो पाया, यानी कि तैमूर जितना दिन रहा तो उसमें तो भारी तबाही मचाई, यहाँ के शासकों को हरा दिया और इस तरह को यहाँ पर पूरी तरह से हालत खराब हो गया था। जौनपुर, मालवा, गुजरात और अन्य प्रांत स्वतंत्र हो गए। संपूर्ण भारत छोटे छोटे राज्यों में बंट गया था। ठीक है, केंद्रीय शक्ति पूर्णतः नष्ट हो गई और सर्वत्र सर्वत्र अव्यवस्था फैल गई थी। तबाही पूरी तरह से दिल्ली में मच गया था।
उसके बाद आ जाते हैं अकाल तथा रोगों का प्रकोप। ठीक है, तैमूर ने तैमूर ने कई नगरों तथा गांवों को लूटा और उन्हें पूरी तरह से उजाड़ दिया। यहाँ के धन दौलत गांव पूरा लूट लिया। उसके बाद वहाँ बहुत सारे बंदियों की हत्या कर दी, है ना, लोगों को मार डाला। तो इस वजह से यहाँ पर अकाल भी पड़ गया, रोग रोग बहुत ज़्यादा फैल गया था। रोग बहुत ज़्यादा फैल जाने की वजह से बहुत सारे लोगों की मौत भी होती है। उसके बाद पड़ता है सामाजिक प्रभाव। उसके आक्रमण से, यानी कि तैमूर के आक्रमण से समाज को काफ़ी नुकसान होता है। यहाँ के जनसंख्या पर प्रभाव पड़ता है क्योंकि उसने बहुत सारे हिंदुओं को वध कर दिया था, हत्या कर दिया था। लूट मार के कारण कई घरें तो तबाह हो गई थी, वीरान हो गई थी। सामाजिक व्यवस्था नष्ट हो गई थी, समाज में कुछ बचा ही नहीं था। समाज में असंतुष्ट और भय का माहौल था कि कहीं फिर से तैमूर ना आ जाए और फिर से उनका तबाही ना मचा दे, क्योंकि हर घर से लोगों की हत्याएं हुई थी। ठीक है, और जो तैमूर आया था तो उनका मूल मकसद ही था कि हिंदुओं का संहार करना, हिंदुओं को मारना पीटना और इस्लाम धर्म का प्रचार करना था। और इसलिए लोगों में भारी डर था और बहुत सारे लोगों को उसने दास भी बना लिया था, गुलाम बना लिया था। ठीक है, उसके बाद क्या था, आर्थिक स्थिति। तैमूर के आक्रमण से उत्तरी भारत की आर्थिक स्थिति छिन्न भिन्न हो गई। भारत का उत्तर भारत का जो स्थिति होता है काफ़ी खराब हो गई थी। ठीक है, तैमूर अपने साथ भा, भारत का बहुत सारा धन लूट के लेके चल गया और इस तरह से भारत तो पूरी तरह से खोखला हो गया था। तैमूर के आक्रमण से कृषि व्यवस्था भी पूरी तरह से बिगड़ गई थी। ठीक है, तो इस तरह से पूरा हम लोगों ने तैमूर के बारे में इस वीडियो में समझा कि तैमूर ने क्या-क्या किया, भारत में कितनी तबाही मचाई, भारत को कितना लूटा। सारा वीडियो आप लोग जरूर समझ गए होंगे। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आया है। ठीक है, और पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में।